So hello students, welcome to class desk. I am Atul Singh Waldia, your teacher as, as well as a mentor. So I hope आपने पहले की जो दो, दो वीडियोस थी इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज जो जिसमें मैंने आपको बताया था कि CUET के लिए क्या क्या रेलिवेंट टॉपिक्स है जिसको आपको अभी से प्रिपेयर करना चाहिए काफ़ी डीप में आपने वो देख लिया होगा। तो आज की वीडियो में बेसिकली हम लोग देखने वाले हैं कि Accountancy के अंदर क्या क्या important टॉपिक्स है फॉर your BOARD exams ठीक है CUET के लिए कुछ टॉपिक्स अलग से बताऊँगा बट वो दूसरी वीडियो में। यहाँ पे सिर्फ हम Boards की बात कर रहे हैं जो कि आपके मार्च में होने वाले हैं, ठीक है। सो अगर आप इन टॉपिक्स को कवर कर लेते हो तो आपका अराउंड 95% तक का सिलेबस कवर अप हो जाएगा पूरा पूरा Boards का। तो आइए शुरू करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि आपकी Accountancy की देखो थ्री बुक्स हैं, राइट। पहली पार्टनरशिप की है तुम्हारी, सेकंड है तुम्हारी बेसिकली कंपनीज की, एंड थर्ड है आपके एनालिसिस की, ठीक है। सो, अगर मैं बात करूँ ये तीन बुक्स के अंदर बेसिकली आपके चार यूनिट्स बनी, बनी पड़ी है। जैसे फर्स्ट यूनिट है आपकी अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म्स, ठीक है, अगले कंपनीज, ये मतलब पहली दो बुक्स तो हो गई, ठीक है। एंड जो थर्ड बुक है यह आपकी बेसिकली दो यूनिट्स में डिवाइडेड है, एक है एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एक है आपकी कैश फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। सो, मैं आपको है ना बुक वाइज मतलब फर्स्ट पार्टनरशिप में क्या क्या important है ये सब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। शुरुआत करते हैं पार्टनरशिप से। सो अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट करो और वीडियो को शेयर करो as much as possible, okay. तो शुरुआत करते हैं पार्टनरशिप के लिए क्या क्या important टॉपिक्स आपको पढ़ने चाहिए। अगर हम फर्स्ट चैप्टर शुरुआत करें जिसका नाम है fundamentals of partnership, right. So इसमें जो आपको पढ़ना चाहिए, वन का मतलब फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। इसमें बेसिकली आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए, इसमें आपको पढ़ना चाहिए सबसे पहले, सबसे पहले देखो ये जो चैप्टर है ना इसको आप पूरा कवर करो। The main reason is that कि मैं क्यों कह रहा हूँ इसको कवर करने के लिए, because ये आपका पूरा बेस तैयार करता है, ठीक है। मैं इसमें ये नहीं बोल सकता कि आपको सिर्फ पास्ट एडजस्टमेंट करनी चाहिए, because अगर आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालना नहीं आएगा, है ना, आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट करना नहीं आएगा, तो आप कोई भी क्वेश्चन नहीं कर पाओगे इस चैप्टर का भी और आगे वाले चैप्टर का भी। सो, इस चैप्टर को तो आपको पूरा पूरा प्रिपेयर करना है ना। इसमें से एग्जाम में कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन आपका सबसे पहले important जो है वो है पास्ट एडजस्टमेंट। क्या important है? पास्ट एडजस्टमेंट, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको काफी ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। बट अगेन विदाउट अगर आपको मतलब पहले का कुछ प्रायर नॉलेज नहीं होगी, आपको आपका बेस रेडी नहीं होगा तो आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको अगेन बेस रेडी करना पड़ेगा। अच्छा, और बेस रेडी करने का तो आपको मेन फोकस किस पे करना है? पास्ट एडजस्टमेंट के ऊपर, ठीक है। नाउ कभी कभी है ना यहाँ पे जो क्वेश्चन बन जाते हैं P N L appropriation account बनाने के ऊपर, ओके। सो एक बार ये देख लेना। और थर्ड होता है आपका calculation of interest on capital, calculation of interest on capital. ये तीन टॉपिक इसमें काफी ज्यादा important है, ठीक है।
क्लियर है? आप इनको एक बार देख सकते हो। अच्छा इसमें देखो एक क्वेश्चन अगर तुम देखो बुक में दे रखा है कि जिसमें ना तुम्हारा ट्रेडिंग अकाउंट बनाए, फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए, फिर आपकी क्या कहते हैं प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन बनाए, फिर बैलेंस शीट बनी है, वो क्वेश्चन important नहीं है Boards के लिए, आप उसको आराम से छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बात करते हैं सेकंड चैप्टर गुडविल की। और है ना, मैं आपको एक, एक वीडियो बना के दूँगा जिसमें मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से चैप्टर का वेटेज है वो किस तरीके से डिसाइडेड है, ठीक है, या आपको किस चैप्टर पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। मैं आपको अभी हिंट दे देता हूँ, आप इस चैप्टर पे ज़्यादा फोकस करना फर्स्ट चैप्टर के ऊपर, ठीक है, इसको एकदम पक्का कर लेना। अब मैं आपको जब आगे वीडियो आएगी तो बताऊँगा कि इसके चैप्टर कितना ज़्यादा important है, ओके, सो इस पर ज़्यादा फोकस करना। बात करते हैं गुडविल की। ना अगेन गुडविल की बात करूँ तो तुम्हारे सामने, तो गुडविल के अंदर बेसिकली देखा जाए चैप्टर काफ़ी ज़्यादा ईजी है ये, है ना। सो अगेन इसमें important क्या है आपका, सुपर प्रॉफिट मेथड काफ़ी ज़्यादा important है, ठीक है, आप उसको देख सकते हो। और बाकी तो चैप्टर में ऐसा कुछ मुश्किल है नहीं, है ना। एवरेज प्रॉफिट के अंदर जो एडजस्टमेंट वाले क्वेश्चन है बहुत कम पूछे जाते हैं, बहुत कम, ठीक है। तो मेन सुपर प्रॉफिट हो गया आपका, कैपिटलाइजेशन वाला हो गया, तो आप इसको कर सकते हो, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ ना सुपर प्रॉफिट वाला, मेन तो सुपर प्रॉफिट ही है और कैपिटलाइजेशन है ना, ओके। Now third अगर हम बात करें, अच्छा जो, जो थर्ड चैप्टर है चेंज इन पीएसआर, क्या चैप्टर है? चेंज इन पीएसआर, आप इसको पूरा पूरा छोड़ दो, आपको चैप्टर नहीं करना, ठीक है। हाँ मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, आप पूरे चैप्टर को छोड़ दो, आपको ये चैप्टर बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं मतलब बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। आप इसको अपना टाइम वेस्ट मत करो, आपको सिर्फ important चीजें बता रहा हूँ, जिसको कर लोगे तो आपका अराउंड 95% आराम से स्कोर हो जाएगी। और आप इसको अप्लाई करके देखना अपने प्री Boards के अंदर जो अभी होने वाले हैं, ठीक है। Now fourth chapter बात करते हैं एडमिशन, किसकी बात कर रहे हैं हम? एडमिशन की। एंड फिफ्थ है आपके सामने रिटायरमेंट। Now अगर आप दोनों चैप्टर कर सकते हो तो काफी अच्छी बात है, अगर आप एडमिशन भी कर सकते हो रिटायरमेंट तो काफी अच्छी बात है। बट अगर मैं आपसे बोलूँ कि important दोनों में से कौन सा है, क्योंकि बच्चों को बहुत दिक्कत होती है कि सर एडमिशन पढ़े तो रिटायरमेंट भूल जाते हैं, रिटायरमेंट पढ़े तो एडमिशन भूल जाते हैं, तो हम करें तो करें क्या। तो यार देखो, एक फन फैक्ट की बात बताऊँ, एडमिशन चैप्टर में से मतलब बहुत कम पूछा जाता है। अगर आपने अपने exams भी दिए होंगे या अगर आप कोई सैंपल पेपर उठाओ तो आप चेक करना कि एक आपका क्वेश्चन आता है फुल फ्लेज, ठीक है, जिसमें रिवैल्यूएशन तैयार करना पड़ता है, ठीक है। तो उसके अंदर बेसिकली क्या होता है, उसके अंदर बेसिकली आपका चॉइस होती है एडमिशन और रिटायरमेंट के अंदर, ठीक है, एडमिशन एंड रिटायरमेंट के अंदर, जिसमें आपका पहले रिवैल्यूएशन होता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट होता है, ये सब, राइट। सो अगेन अगर आप मेरे से पूछो तो important कौन सा है आपके लिए और इजी कौन सा रहेगा करने के लिए, तो उसको मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगा रिटायरमेंट, ठीक है।
सो you can say कि आप ऑप्ट कर सकते हो रिटायरमेंट को। अब रिटायरमेंट के अंदर आपको ये पूरा का पूरा करना पड़ेगा। पूरा का पूरा में देखो क्या है बेसिकली अगेन जैसे आपका फर्स्ट चैप्टर बेस तैयार कर रहा था विदाउट उस बेस के आप आगे पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट नहीं बना पाते थे या आप पास्ट एडजस्टमेंट नहीं कर सकते थे। तो सेम रिटायरमेंट के अंदर जब आपको पता नहीं हो किस तरीके से आप क्या कहते हैं, आप रिजर्व्स को बांटते हो, है ना, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बैलेंसेस को बांटते हो, क्लियर है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व को बांटते हो, डिवाइड करते हो, है ना। तो जब तक आपको ये नहीं पता होगा तो आप आगे बड़े वाले जो क्वेश्चन है वो नहीं कर पाओगे। बड़े वाले क्वेश्चन का मतलब जिसमें रिवैल्यूएशन तैयार करना पड़ता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तैयार करना पड़ता है, बैलेंस शीट तैयार करनी पड़ती है, आप वो क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। So that's why it is important कि आपको थोड़ा सा बेस पता हो। आई बात समझ में? अगेन इसमें से एक फुल फ्लेज क्वेश्चन आने की पूरी पूरे चांसेस रहते हैं। Full fledge question, full fledge का मतलब क्या हो गया कि आपको रिवैल्यूएशन भी तैयार करना पड़ेगा, आपको बेसिकली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भी तैयार करना पड़ेगा एंड आपको एक बैलेंस शीट भी तैयार करनी पड़ेगी, ठीक है। और एडजस्टमेंट के ऊपर क्वेश्चन होता है, क्लियर है, सिंपल क्वेश्चन नहीं होता, पूरा पूरा एडजस्टमेंट के ऊपर क्वेश्चन होता है, कैपिटल एडजस्टमेंट के ऊपर, क्लियर है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? चलो, सो आपको अगर किसी बच्चे को काफी दिक्कत हो रही है ना तो एडमिशन को आप छोड़ सकते हो, एडमिशन को आप छोड़ सकते हो, आप रिटायरमेंट की तरफ ऑप्ट करो, क्लियर है। बट अगर किसी को पूरा ही स्कोर करना है या किसी को देखो ये बच्चे ये, ये चीज उस बच्चे के लिए जिसको है ना लग रहा है कि यार मेरे को यार मैं किस तरीके से अपना थोड़ा प्री BOARD में स्कोर सुधार सकूँ या मेरे तो सिलेबस बहुत बचता है, मैं क्या क्या कर सकूँ, तो भाई तू एडमिशन छोड़ दे, तो रिटायरमेंट पे ध्यान दे, वो तेरे लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। सो अगेन रिटायरमेंट का आपको पूरा का पूरा फोकस करना है, जितने अच्छे से आप चैप्टर कर सकते हो उतने अच्छे से चैप्टर करो, क्योंकि इसमें ना एक टॉपिक है डेथ का। डेथ में से भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गारंटी है, आता ही आता है, हंड्रेड परसेंट गारंटी। गारंटी का मतलब कह रहा हूँ तो समझ जाओ कि आता ही आता है इसमें से क्वेश्चन, है ना। अब मैं एडमिशन के टॉपिक में एक तो वो आएगा क्वेश्चन जिसमें फुल फ्लेज बनेगा, बाकी और इसमें से कुछ नहीं आता एडमिशन के अंदर से, ठीक है। तो आप रिटायरमेंट के ऊपर फोकस करो, आपके सब कुछ तैयार हो जाएगा, फुल फ्लेज वाला क्वेश्चन भी और डेथ वाला भी, और दोनों में चॉइस आती है फुल फ्लेज में, रिटायरमेंट और एडमिशन के अंदर, अगर आपने देखा हो तो, है ना। और जो एक इंटेलिजेंट बच्चा होता है वो बेसिकली रिटायरमेंट को चूज करता है because it is comparatively easier than admission, ठीक है। चलो, सो डेथ को आप देख सकते हो, डेथ में से आपका एग्जीक्यूटर्स अकाउंट तैयार करना ये सब, तो डेथ is important, ठीक है। रिटायरमेंट के अंदर ही आपका टॉपिक है डेथ करके, ठीक है। ओके, सो इस बुक का देखो एक चैप्टर और बच गया आपका, dissolution. Dissolution. Now this chapter is reserve for the general entries, ठीक है। आप कह सकते हो कि यहाँ से है ना सिर्फ आपकी जनरल एंट्रीज आती है, जैसे एक्सपेंसेस को लेकर जनरल एंट्रीज होती है ना।
जो आपके एक्सपेंसेस है, इसको लेकर जो आपकी जनरल एंट्रीज है। फिर आपका यहाँ पे बनता है। सो इसमें आपके बेसिकली रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर एंट्रीज पूछी जाती है, ठीक है। अच्छा, बहुत रेयर चांस होता है कि अकाउंट बनाने के लिए आ जाए, बट जिसको जनरल एंट्रीज आती करनी है अकाउंट भी बना ही लेता है। तो अगेन आप इसमें ना जनरल एंट्रीज करके जाना है, मेन क्या करके जाना है इसमें आप जनरल एंट्रीज, ठीक है। सो यही आपके लिए इसमें important रिजोल्यूशन के अंदर एज सच और इसमें important नहीं है, ठीक है। तो आपको यही करके जाना है, जनरल एंट्रीज किसकी, रियलाइजेशन की और एक्सपेंसेस की, ठीक है। कि मान लो कि एक्सपेंसेस है, फर्म ने बॉन्ड किए, पार्टनर ने पे कर दिया, ऐसे जो क्वेश्चन है ना आपके, वो सारे आपको करके जाने हैं। तो फर्स्ट बुक में आपको इतना ही करना है। अभी इसको पढ़ना कैसे है, ये तो मैंने आपको बता दिया important टॉपिक्स। अब इसको पढ़ना कैसे है ये मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा, because वीडियो बहुत लंबी खिंच जाएगी, है ना। अभी हम सिर्फ important टॉपिक्स की बात कर लेते हैं। नाउ ये हो गया आपका सारा सारा पार्टनरशिप का। अब चलते हैं हम कंपनीज की बुक की तरफ, है ना। तो उसका थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं इस पेन का। सो, अब हम चलते हैं कंपनीज की बुक की तरफ। अगर मैं कंपनीज की बात करूँ ना, so the most important chapter in your accountancy is shares, है ना, अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल। तो शेयर्स का जो चैप्टर है वो आपके लिए मोस्ट important है, वेरी वेरी important है। नाउ यहाँ से पूछा क्या जाता है, that's the main question. So यहाँ से बेसिकली आपको पूछा जाता है सबसे पहले फोर फीचर। फोर फीचर के ऊपर गारंटी क्वेश्चन आता ही आता है। फोर फीचर प्लस री इश्यू दोनों को मिला के क्वेश्चन आपसे पूछता है, फोर फीचर प्लस री इश्यू। तो अगेन अब, अब देखो, जो बच्चे, जिस बच्चे को लगता है कि यार मैं अकाउंट्स मतलब अकाउंट नहीं बना पाता या मेरे को फर्स्ट बुक में दिक्कत हो रही है, तो मैं देखो मेरा सजेशन ये है ना कि जो नए बच्चे हैं जिनकी प्रिपरेशन बिल्कुल भी नहीं है, तो वो बच्चे सेकंड बुक से शुरू करें, ठीक है। पहले सेकंड एंड थर्ड बुक को कर ले, फिर वो फर्स्ट बुक पे मूव ऑन करे। आ रही बात समझ में? Now next इसमें जो आपसे पूछते हैं पूछते हैं purchase consideration other than cash, purchase consideration other than cash, कि मान लो आपने किसी का बिजनेस खरीदा एंड आप उसको है ना कैश पे पेमेंट ना करके शेयर्स के थ्रू पेमेंट कर रहे हो, तो उसमें से एक क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो ये तो आ, देखो ये तो क्वेश्चन तो फिक्स से आते ही आते हैं, और कभी कभी बन जाते हैं कि मान लो इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंसेस वाले क्वेश्चंस हो गए, है ना। तो इस तरीके से जिसमें आप एक्सपेंसेस भी पे करते हो बट आप आ, क्या कहते हैं कैश में पे ना करके आप शेयर्स की फॉर्म में पे करते हो, तो उसके ऊपर भी क्वेश्चन आपके सामने बनते ही बनते हैं। फोर फीचर और री इशू में बेसिकली आपका मतलब प्रीमियम के ऊपर क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं ना, जिसमें प्रीमियम पे आप इशू करते हो। क्लियर है? ठीक है। देखो क्या now I have I have a question for you कि मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कभी क्या शेयर डिस्काउंट पे इशू हो सकते हैं, तो जिसको उसका आंसर बताओ कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ। नाउ ये दो तो पक्के हो गए टॉपिक। एक टॉपिक कभी कभी पता है किसके ऊपर आ जाता है आपका, ऑथराइज्ड कैपिटल हो गया है ना, और आपका बेसिकली इशूड कैपिटल हो गया, सब्सक्राइब कैपिटल हो गया, इसकी बैलेंस शीट के ऊपर शो करने के लिए या इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। सो ये तीन टाइप के क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं बनने के, ओके।
ना सेकंड देखो हमारे सामने, सेकंड हमारे सामने डिबेंचर्स, सेकंड क्या हमारे सामने डिबेंचर्स। अगर बात करूँ जिसको शेयर्स आ गए ना वो डिबेंचर्स आराम से कर रहे हैं तो उसको परेशानी होती नहीं। तो अगेन मैं आपसे बोलूँ कि अगर आपने शेयर्स कर लिया तो आप डिबेंचर में हर एक टॉपिक कर लोगे, आई बात समझ में। बट अगेन डिबेंचर्स में क्या क्या आपके लिए important है वो आपका अगेन परचेज कंसिडरेशन वाला टॉपिक हो गया डिबेंचर्स का, और आपका डिबेंचर्स के जनरल एंट्रीज हो गई, वो important है थोड़ा आपके लिए, ठीक है। क्लियर है वाला पॉइंट। सो डिबेंचर्स को देखो, अ-, अगर आपने शेयर्स कर लिए तो डिबेंचर में कोई दिक्कत होगी नहीं। तो आई मुझे नहीं लगता कि आपको डिबेंचर में कुछ important बताने की जरूरत है भी। अगर आप शेयर्स कर लेते हो आप डिबेंचर आराम से कर लोगे, कोई इश्यू नहीं उसमें, ठीक है। Now third की हम बात करते हैं, तो थर्ड हमारे सामने पर्सनल डिबेंचर में एक टॉपिक और आपका ऐड हो जाएगा, डिस्काउंट को राइट ऑफ करना, तो उसको आप देख लेना, ठीक है, और इंटरेस्ट के ऊपर, ठीक है। नाउ अब थर्ड बुक की बात हम कर लेते हैं जो कि आपके एनालिसिस वाली है। तो सेकंड बुक में देखो आपको इतना ही करना है। सो थर्ड बुक में सबसे पहले आपको शुरुआत करनी है बैलेंस शीट से, ठीक है। आपको बैलेंस शीट पूरी की पूरी याद करनी है। याद मतलब आपको पता होना चाहिए क्या आइटम किसके अंदर आती है, ठीक है, क्या इनका मेन हेड है, क्या सब हेड है। तो बैलेंस शीट आप पूरा याद करें ना, आपका एक क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्लियर है। एंड तीन नंबर का हो सकता है क्वेश्चन वो, ठीक है। सो फ्री के नंबर है, तीन नंबर, देखो इनको मत छोड़ना। ये हो गया आपका फर्स्ट। देखो अगर बात करूँ जो सेकंड चैप्टर यहाँ पे important है वो है रेशियो। अच्छा रेशियो चैप्टर में पता है क्या है, तुम्हारे फॉर्मूला है और साथ में थोड़ा सा लॉजिक है। Because देखो फॉर्मूला तो है ही, बट लॉजिक इस इन द सेंस कि है ना, कभी आपको बोलते हैं कि मान लो कि आ, अगर आपने करंट एसेट खरीदे तो इसका लिक्विडिटी रेशियो में क्या फर्क पड़ेगा, तो आपको सारे सब कुछ पता होना चाहिए। तो रेशियो के अंदर again all ratios are very very important, सारी रेशियो करनी पड़ेगी। कुछ इसमें मैं बता नहीं सकता कि ये important है ये important है, रेशियो चैप्टर आपको फुल करना पड़ेगा, ठीक है। सो इसमें कुछ important नहीं बताया जा सकता, इसमें कुछ भी आ सकता है। एंड थोड़ा सा मेन फोकस करना जो थ्री न्यू रेशियोज ऐड हुई है ना उसके ऊपर, ठीक है। उसके ऊपर जैसे आपका नेट एसेट टर्नओवर रेशियो हो गया, आपको इसके ऊपर मतलब इन रेशियोज को ज़्यादा फोकस करें जो तीन नई ऐड हुई है, ओके। नाउ बात करते हैं कैश फ्लो के ऊपर। अगर आप कैश फ्लो स्टेटमेंट देखो तो कैश फ्लो स्टेटमेंट जनरली बच्चों को ईजी लगता है और किसी किसी को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लगता है। मुश्किल पता है उसको लगता है जिसको थोड़ी बहुत बैलेंस शीट याद नहीं है या जिसके मतलब कैश फ्लो जो रटने की कोशिश कर रहा है। कैश फ्लो का कभी रटने की कोशिश मत करना, उसके पीछे का लॉजिक समझो कि ऑपरेटिंग में कौन सी आ रही है, इन्वेस्टिंग के अंदर कौन सा आ रहा है और, अ, आपका फाइनेंसिंग में कौन सी एक्टिविटीज आ रही है, कौन से क्या क्या, अ, आइटम्स आ रही है, ठीक है। अगर आप लॉजिक समझोगे तो आप आराम से क्वेश्चन कर लोगे। आप प्रपोज डिविडेंड का क्या ट्रीटमेंट होता है, है ना, इंटरिम डिविडेंड का क्या ट्रीटमेंट होता है, आपको ये सब पता होना चाहिए। तो अगेन कैश फ्लो का अपना पूरा टाइम दो। अगर आप इसको सोच रहे हो कि दो दिन में फिनिश कर लोगे तो यार पॉसिबल नहीं है ये। कम से कम उसको तीन से लेके चार दिन तक तो दो कैश फ्लो को, तब जाके आपका थोड़ा क्लियर होगा, तब जाके आप अराउंड एटी परसेंट क्वेश्चन ठीक पर कर पाओगे।
अब पता है कैश फ्लो में भी एक लड़ाई है, जिस बच-, जिस बंदे ने ऑपरेटिंग वाला पार्ट ढंग से बना लिया ना, तो लगभग उसका क्वेश्चन खत्म हो जाता है। तो अगेन आपको इसमें मेन फोकस करना है ऑपरेटिंग के ऊपर। पता है कभी कभी क्वेश्चन में क्या होता है, या तो पूरा कैश फ्लो आ जाएगा, पूरा कैश फ्लो आएगा तो जनरली वो ईजी होता है। अगर पूरा कैश फ्लो नहीं आया तो सिर्फ ऑपरेटिंग आ जाएगी, ऑपरेटिंग बना के दिखाओ या सिर्फ, अ, फाइनेंसिंग बना के दिखाओ। क्लियर है? सो आपको कैश फ्लो के अंदर लॉजिकली सारे के सारे स्टेप्स को करना है, ठीक है, और ऑपरेटिंग को ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो मेरा फोकस रहेगा ऑपरेटिंग के ऊपर, क्योंकि अगर ऑपरेटिंग में सीख जाऊँगा तो बाकी में बड़े आराम से सीख जाता हूँ, चाहे वो फाइनेंसिंग हो चाहे वो, अ, आपका इन्वेस्टिंग हो। So these are some important topics जो कि आपको प्रिपेयर करने चाहिए अपने BOARD exams के लिए, ठीक है। सो अगर मैं आपसे बोलूँ कि ये सब करने में कितना टाइम लगेगा, तो मेरी बात मानो ये सब करने में आपको लगेगा अराउंड, अ, फोर्टी, फोर्टी डेज, हाँ फोर्टी से फोर्टी फाइव डेज तक आपको लग जाएंगे अगर आप ढंग से इन सब टॉपिक्स को करना चाहते हो तो। ये तो उड़ाने वाला तो बीस दिन में भी उड़ा सकता है, <laughs> है ना। सो फोर्टी डेज का मान के चलो कि आपको फोर्टी से फोर्टी फाइव डेज में आपका ये पूरा हो जाना चाहिए खत्म। अब पढ़ाई कैसे करनी है फोर्टी डेज के अंदर वो आपको बता दूंगा, किस दिन कैसे उठाना है टॉपिक है, पहले किसको उठाना है। अच्छा पहले किसको उठाना है उसकी भी देखो हेडेक है होनी नहीं चाहिए तुम लोगों को। मैंने बोला कि जो बच्चे नए हैं, जिसका कुछ भी पूरा नहीं है, जिसको बहुत डर लग रहा है Accountancy कैसे होगा, पास कैसे होगा, ये कैसे होगा, तो भाई तो सबसे पहले कंपनीज की बुक उठा ले, शेयर चैप्टर उठा, ठीक है। उसके बाद तुम एक काम करो, थर्ड बुक पे आ जाओ, है ना। जिस बच्चे को लग रहा है कि मैं कैसे करूँ, थर्ड बुक के अंदर आओ, क्या अपना क्या कहते हैं बैलेंस शीट, रेशियो और कैश फ्लो को उठाओ। अच्छा रेशियो को अगर तुम लास्ट में करें तो लास्ट में भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं। उसके बाद तुम फर्स्ट बुक पे आ जाओ, बस इतना फॉलो करो, है ना। फर्स्ट बुक में सीक्वेंस वाइज उठाना जैसे तुमको बोला है ना, ठीक है। अच्छा गुडविल को लास्ट के रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। गुडविल को कर नहीं करना, गुडविल का, अ, आखिरी में करना तो आखिरी में कर सकते हो, उसमें भी कोई इशू नहीं है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको वीडियो को शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और यार तुम मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि नेक्स्ट वीडियो तुमको किसके ऊपर चाहिए, ठीक है, सो that तुम्हारे अकॉर्डिंग यहाँ पे वीडियो बना सकूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक, बाय बाय, टेक केयर। मैथ्स के ऊपर वीडियो आने वाली है बड़ी जल्द, ठीक है।